प्रॉब्लम जो अभी 90% NEET एस्पायरेंट्स फेस कर रहे हैं, दैट इज backlogs. होता क्या है, जब भी बैच स्टार्ट होता है तो लगभग पहला 2-3 वीक हमारा ठीक जाता है और जैसे ही एक डेढ़ महीने का सिलसिला कंप्लीट होता है हमारे कुछ चैप्टर्स के बैकलॉग हो जाते हैं। अब कैसे क्लियर कर सकते हैं हम इन चैप्टर्स के बैकलॉग, आज के वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं। अब देखो, जनरली जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का ट्रेंड है, अभी तक आपके 11th क्लास के पोर्शन में केमिकल बॉन्डिंग वगैरह तक ख़त्म हो गया होगा। अगर आप बात करोगे Chemistry की, Physics की बात करोगे तो वर्क पावर एनर्जी तक ख़त्म हो गया होगा। और अगर Biology की बात करोगे तो अगर क्लास 11 से स्टार्ट कर रहे हो तो प्लांट मॉर्फोलॉजी तक ख़त्म हुआ होगा, और अगर 12th से स्टार्ट कर रहे हो तो आपका इवोल्यूशन वगैरह तक सिलेबस ख़त्म हो गया होगा। अगर मैं सही बोल रहा हूँ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। अब देखो प्रॉब्लम क्या होता है इसमें, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो बीच में किसी एक वीक वाले क्लास में बीमार पड़ गए, या कोई फंक्शन हो गया, या कोई रिलेटिव आ गया, या कुछ भी इशू हो गया जिसकी वजह से उनके जो पोर्शंस है वो पूरे कंप्लीट नहीं हुए, और उस बैकलॉग के चक्कर में ना वो अपना जो इफेक्टिव पढ़ाई हो रहा है, जो आगे के चैप्टर टॉपिक्स हो रहे हैं, उनमें स्ट्रगल कर रहे हैं। तो बैकलॉग को सॉल्व करने का ना दो ईजी तरीका होता है। पहला, तुम देखो तुम्हारे पास किस तरह का बैकलॉग है। जैसे मान लो कि तुम कोई एक टॉपिक पढ़ लो, जैसे मान लो कि मैंने principle of inheritance and variation पढ़ा, ठीक है। अब उसके बिना मैं मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस तो नहीं पढ़ सकता, है ना, तो वो मेरा एसेंशियल बैकलॉग में आ जाएगा। बट मैंने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट नहीं पढ़ा, ठीक है, और मैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो क्या वो मेरे बैकलॉग में आएगा? नहीं, वो मेरा बैकलॉग में नहीं है, उसको मैं लास्ट में कंप्लीट कर सकता हूँ। तो पहले आप अपना एसेंशियल बैकलॉग मार्क कीजिए। अगर आपका एसेंशियल बैकलॉग में 2 चैप्टर होगा, 3 चैप्टर होगा, उस चैप्टर को जिस दिन आपकी कोचिंग नहीं होती और जिस दिन आपकी क्लासेस नहीं होते उस टाइम में निपटारा करने की कोशिश कीजिए। आप 2 वीक का टाइम लीजिए उन बैकलॉग चैप्टर्स के लिए और उसको सिस्टमैटिक तरीके से कंप्लीट कर लीजिए। अगर कोई नॉन लिंक्ड चैप्टर्स है तो उस चैप्टर्स को आप अभी छोड़ सकते हैं और उसका बैकलॉग सिलेबस ख़त्म होने के बाद आप, या जब उस चैप्टर की ज़रूरत महसूस होगी तब आप उस चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गई पहले तरीका। दूसरा तरीका क्या होता है कि जनरली बच्चों को एक दूसरा तरह का बैकलॉग होता है और इसमें क्या होता है कि वो जो पढ़ रहे हैं वो भूल जाते हैं और फिर उनको लगता है अरे मुझे तो ये चीज़ याद ही नहीं है। तो उसका क्या सॉल्यूशन है? तो बेटा उसका एक बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन है कि आपका शेड्यूल थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से आपको मैनेज करना पड़ेगा। That is the your entire week schedule and that is your weekend schedule also.
with accordance to your test series. कैसे करेंगे सर? तो देखो, मंडे टू सैटरडे का जो आपका टाइम होना चाहिए वो एसेंशियली आप कुछ नया पढ़ने को ही दे रहे हो, और रात का जो टाइम है मंडे टू सैटरडे का, उसको आप उस दिन का पर्टिकुलर रिवीजन के लिए रखते हो, ठीक है। तो अगर मान लो कि मैं अपने ऑफलाइन सेंटर के शेड्यूल की बात करूं तो मेरे ऑफलाइन सेंटर का शेड्यूल जो है वो सुबह साढ़े छः शुरू होता है। तो साढ़े छः से आठ बच्चा, पहले तो हम लोग योगा वोगा कराते थे उस टाइम पे, बट अब एग्ज़ाम थोड़ा पास आ गया, तो साढ़े छः से आठ वाले टाइम पे जो स्टूडेंट है वो याद करने वाला चीज़ जो उसको मेमोराइज नहीं होता उस चीज़ पे फोकस करता है। आठ से नौ के आसपास उसका ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ हो जाता है और नौ बजे वो फिर से क्लास में आ जाता है, ठीक है। नौ से ग्यारह वो क्लास वन करता है, which is a theoretical class, जैसे बायो पढ़ लेगा या कोई भी हम वैसा इंश्योर करते हैं कि एक थ्योरी वाला टॉपिक पढ़ते हैं, आप भी इसी तरह से उसको इंश्योर कर सकते हो। और फिर ग्यारह पंद्रह से एक पंद्रह तक कोई एक आप वैसा टॉपिक पढ़ लो जिसको आपको कॉन्सेप्चुअल फॉर्म में देखना है। तो थ्योरी, कॉन्सेप्ट, याद, तीनों चीज़ आपका कवर हो जाता है। तो दो लेक्चर आपको लेना चाहिए चार घंटे का, ठीक है, जो आप नया सिलेबस में कंप्लीशन में यूज़ कर रहे हो। उसके बाद जो है आप एक पंद्रह से दो के आसपास लंच वंच कर लो, ढाई बजे तक थोड़ा रेस्ट करो, और ढाई से साढ़े पाँच का जो टाइम है आपका, जो स्टैंडर्ड टाइम होगा आपके NEET exam के टाइम पे भी, उस टाइम पे आप क्या है ना क्वेश्चन सॉल्व करो, तो आपका ब्रेन उसी फॉर्म से एजाइल होगा। तो जो भी आपने इन चार घंटे में पढ़ा है या पिछले वीक में पढ़ा है, उन सभी के क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए साढ़े पाँच बजे के आसपास। साढ़े पाँच से साढ़े छः आप आराम से खेलिए वेलिए, और साढ़े छः से साढ़े आठ एक शिफ्ट और लगाइए पढ़ने का, जहाँ पे आप फिर से कुछ अपने नोट्स बना रहे हैं, थ्योरी पढ़ रहे हैं, कुछ ऐसा कर रहे हैं। और उसके बाद साढ़े आठ बजे आप डिनर कर लीजिए, साढ़े आठ से नौ, साढ़े नौ तक आप डिनर कीजिए, और साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह तक एक और शिफ्ट आप लगा लीजिए, जहाँ पे आपने पूरे दिन जो पढ़ा है उसको क्यूमुलेट कीजिए, जो आपकी गलतियाँ थी उसको मिस्टेक नोटबुक में रखिए, और पूरे दिन जो पढ़ा है या उसके एक दिन पहले जो पढ़ा है उसको रिवाइज कीजिए। संडे का टाइम आप हमेशा अपने बैकलॉग के लिए, टेस्ट के लिए और रिवीजन के लिए रखिए। और अगर आप ये शेड्यूल फॉलो करेंगे एसेंशियली तो आपका सिलेबस भी दिसंबर एंड तक कंप्लीट हो जाएगा, और दिसंबर एंड के बाद आप सिस्टमैटिक तरीके से अपने टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, टेस्ट सीरीज के साथ टेस्ट सीरीज की एनालिसिस कर सकते हैं, और अपना हर टेस्ट के साथ NEET का स्कोर इंप्रूव कर सकते हैं। This is the best hack to study for your NEET 2025 exam. देखो, इन सब चक्करों में मत पड़ना कि आपका पेपर का डिफिकल्टी लेवल कैसा होगा, पेपर एक शिफ्ट में होगा या दो शिफ्ट में होगा, बाकी सारी सवाल सेकेंडरी है।
आप अभी अपने इनपुट मैट्रिक्स पे फोकस कीजिए बिना डिस्ट्रैक्शन के, और कोशिश कीजिए जितना जल्दी सिलेबस कंप्लीट कर पाए आप विथ 70% एक्यूरेसी ऑल्सो। अगर आप सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे by the end of 31 दिसंबर, मैं दावे के साथ कहता हूं आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। 99% जो बच्चे हैं जो अच्छा करते हैं, मतलब 400, 500, 550 नंबर पे अटक जाते हैं, who had the potential to get into a government medical college, इसीलिए सेलेक्ट नहीं होते क्योंकि उनका सिलेबस मार्च तक खत्म होता है। Mark my words, this is coming from someone who has cleared most of the competitive exam who he has sat in. ठीक है, on that note I am ending this video. कुछ और क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में बताना। एक क्वेरी आएगी, सर बैकग्राउंड बहुत अच्छा लग रहा है, या इसीलिए मैंने वीडियो बनाया, कम से कम तुम लोग घूम नहीं रहे हो तो थोड़ा जल तो लो। <laughs> मजाक कर रहा हूँ। चलो take care, bye bye and have a great day. कुछ और क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। Thank you.